दोस्तों ये देखिए एक बड़ा पंगा हो गया था, जो बकरी थी इस पर अटैक कर दिया था कुत्तों ने, क्योंकि चराई पर जाती हैं। चराई पर जाने पर क्या रहता है, अगर एक बकरी अलग हो जाती है, कभी-कभी क्या होता है कुछ कुत्ते ऐसे होते हैं जो हमारी बकरी पर अटैक कर देते हैं। इस बकरी पर कुत्ते ने पीछे से अटैक कर दिया पैर पर, तो ये बकरी उठ नहीं पा रही है। तो ये समस्या रहती है, तो ज़्यादा ध्यान रखें, क्योंकि सर्दियों के समय में अभी क्या दिक्कत हुई कि जो कोहरा अधिक पड़ रहा है, सर्दी अधिक पड़ रही है, एक दो लोग बकरी चराई पर ले जाते हैं, फिर क्या रहता है, अगर ध्यान नहीं देते एक बकरी अलग चली जाती है, चरने लगती है, कुत्ते अटैक कर देते हैं। तो इस समय आप ध्यान रखें कि अपनी बकरी को ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो घर पर खिलाएं, और वैसे तो चराई पर ले जाना अगर मौसम साफ़ है अच्छा है, और ध्यान रखें कि चारों तरफ देखते रहें, जो जंगली जानवर हैं या फिर कुत्ते हैं उनसे अटैक से बचाने के लिए। तो हम बकरियों को क्या कर रहे हैं, अपने घर पर जो पेड़ पौधे के पत्ते हैं वो ला करके सदा खिला रहे हैं, क्योंकि ये जो बकरियां हैं चराई पर जाने वाली बकरियां हैं, अगर इन पर घर पर केवल स्टॉल फीड पर रखते हैं तो अच्छे से पेट नहीं भरता है, ये परेशान होने लगती हैं। तरह तरह के पत्ते खाना इनको पसंद होता है, तो हम लोग क्या करते हैं, बाहर से पहले टहनियाँ पत्ते ले आते हैं और उनको खिलाते हैं। जैसे कि सागवान इत्यादि के पत्ते ये देखिए कितने अच्छे से खा रहे हैं, पीपल इत्यादि है, बरगद है, गुल्लर है, ये सभी चीज़ें आप ला सकते हैं, बेर है, शिव बबूल बहुत अच्छे से खाती हैं। तो इन सारे पत्तों को ला ले आएँ और घर पर खिलाएँ। अगर मौसम साफ़ हो रहा है तभी ले जाएँ। ध्यान रखें जो जब मवेशी जानवर हैं उनसे बचाएं और कुत्तों से बचाएं, क्योंकि अगर एक बकरी हमारी ख़त्म हो जाती है तो काफ़ी ज़्यादा लॉस हो जाता है। तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखें और बकरियों के रहने की व्यवस्था अच्छी रखें, तिरपाल लगाए रखें, चारों तरफ से ढके रखें, क्योंकि सर्दी अधिक पड़ रही है, पाले की समस्या से हमारे जो छोटे बच्चे हैं उन पर काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ सकती है। तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखें, खासकर जो छोटे बच्चे हैं उनको चराई पर बिल्कुल भी नहीं ले जाना है। दाना में क्या खिलाना है, जैसे भूसी है, चूनी है, और साथ में आप जो खलियाँ होती हैं, जैसे बिनौला की खली है, सरसों की खली है और सोयाबीन की खली है, मूंगफली की खली, जितनी भी खलियाँ अगर इस समय आप दे सकते हैं तो सबसे बेस्ट है, क्योंकि गर्मियों में सर्दियों में क्या रहता है, इनको गर्मी प्रोवाइड कराने में जो खलियाँ हैं काफ़ी ज़्यादा महत्व रखती हैं। साथ ही पानी पिलाने के लिए गुड़ का इस्तेमाल करें। तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखें, जो मैं सारी चीज़ें आपको बता रहा हूँ, इनको अगर आप ध्यान में रखते हैं तभी आपको बकरी पालन में सफलता मिलेगी, बकरी पालन से चार पैसे आप कमा सकते हैं।